नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। काला धागा सिर्फ नज़र से ही नहीं बचाता बल्कि पैसे भी खींचता है। जी हाँ दोस्तों, ये सच है। और कई अवसर पर आपने देखा होगा लोग हाथ में, पैर में, बाह में, गले में या फिर पैर के अंगूठे में भी धागा बांधते हैं। बहुत सारे लोग तो काले धागे में ताबीज भी पहनते हैं। अब आप सोचते होंगे काला धागा ही क्यों? आपको तो पता ही है, काला रंग, काला धागा जो होता है ना, वो नज़र दोष से आपको बचाता है। अगर किसी की दृष्टि में आपके लिए बुरा चाहने की क्षमता है या फिर लोग आपके बारे में बुरा सोचते हैं तो ये धागा वो चीज़ें सोख लेता है, आपके शरीर में जाने नहीं देता। और काला धागा कई सारी मुसीबतों, समस्याओं से भी आपको बचाता है और यहाँ तक कि अमीर बनने में भी आपकी मदद करता है। वैसे तो काले धागे के बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, तो आज हम आपको चार फायदे बताएंगे। अगर आपको जीवन में बहुत पैसा चाहिए तब शनिवार या मंगलवार के दिन इसका प्रयोग करेंगे। अगर जीवन में पैसों की तंगी है तो क्या करेंगे? शनिवार या मंगलवार के दिन आप कम से कम एक डेढ़ फुट या फिर एक हाथ लंबा काला धागा ले लें। अब आराम से नहा धोकर फ्रेश होकर हनुमान जी के मंदिर में जाइए और हनुमान जी की प्रतिमा यानी उनके चरणों से धागे को आप स्पर्श कराइए। अब वहीं पर बैठ के हनुमान चालीसा पढ़ते हुए नौ छोटी छोटी गांठें लगा लें। एक ही बार हनुमान चालीसा पढ़ना है, नौ गांठ लगा लीजिए। इसके बाद आप हनुमान जी के दाहिने पैर के अंगूठे से थोड़ा सा सिंदूर लीजिए और ये जो आपने गांठ बांधी है ना, हर नोक में थोड़ा थोड़ा लगा लें। अब लाकर आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर, अपनी तिजोरी में या फिर आप अपने कलाई में भी बांध सकते हैं। आप देखिएगा धन की परेशानी दूर हो जाती है और धन आने लगता है। इसका प्रयोग बहुत ही लाभ देता है। लेकिन हाँ, जब भी आप ये उपाय कीजिएगा तब चुपचाप करना है आपको, किसी से इस समय बात ना करें तो अच्छा है, एकदम शांत मन से। और दूसरा प्रयोग क्या है, देखिए, वैसे तो आपने बहुत सारे लोगों को बाह में काला धागा बांधे हुए देखा होगा। अब यहाँ कैसे, क्यों भला? देखिए, काला धागा बाह में बांधने से शरीर की जो मांसपेशियां हैं ना, उसमें अच्छी वृद्धि होती है, या फिर ऐसा कहें कि रक्त संचार भी अच्छा होता है। और शनि दोष से अगर आप पीड़ित हैं या फिर शनि दूषित है, शनि की साढ़े साती ढैया चल रही है, तो उससे भी मुक्ति मिलती है। तो काले धागे के कितने सारे फायदे हैं। और साथ ही काला धागा अगर आपके परिवार में कोई लंबे समय से बीमार है तब ऐसे में काला धागा लें, हनुमान जी का नाम लेते हुए या फिर हनुमान चालीसा पढ़ते हुए जो व्यक्ति बीमार है ना, उनके दाहिने पैर के अंगूठे में बांध दें।
आप देखिएगा उनका स्वास्थ्य जल्दी ठीक हो जाता है। अगर आपको लगता है जीवन में किसी का टोक लग गया है, आपके हंसते खेलते परिवार को किसी की नज़र लग गई है, तब क्या करेंगे? तब एक मंगलवार के दिन काला धागा लीजिए, हनुमान जी का नाम लें और इसका चार भाग करें, धागा का थोड़ा बड़ा लीजिएगा। अब घर के चारों दिशाओं में बांध दें, जो भी मिले आपको, ज़मीन में भी आप कहीं पे बांध सकते हैं, छत में भी आपके कहीं पर है वैसा जगह तो बांध सकते हैं। अगर कुछ किसी ने किया होगा तो वो बाहर चला जाएगा। और अगर हम काले धागे की अच्छी चीज़ों की बात करें, सिर्फ पॉजिटिव एनर्जी आपको क्या-क्या मिल सकता है, तो देखिए अगर आपके बाल बहुत झड़ते हैं तब अपने बालों में काला धागा बांधिए। रात में सोने के पहले थोड़ा सा बांध लीजिएगा, अपने बालों में बाल टूटना बंद हो जाएगा। अगर आपके घर में पेड़ पौधे हैं, अच्छे से ग्रो अप नहीं हो रहे हैं, फूल फल नहीं लग रहे हैं, तब उस पेड़ पर काला धागा बांध दीजिए। और यहाँ तक कि आपके बच्चे हैं छोटे-छोटे घर में, बार-बार चोट चपेट लगते हैं, नज़र दोष के शिकार हो जाते हैं, तब हनुमान जी के मंदिर में उनके चरणों से स्पर्श करके बच्चे को कलाई में काला धागा बांध दे। आप देखिएगा बच्चे को नज़र दोष नहीं लगेगा और एकदम से सुरक्षित बना रहेगा। और सबसे अंत में अगर आप विद्यार्थी हैं, आप एक लंबी अच्छी जॉब के लिए लंबे समय से प्रयासरत हैं, जॉब नहीं मिल पा रही है, तब आप इस काले धागे को लेकर पीपल के वृक्ष के नीचे जाएं शनिवार के दिन और पीपल के पेड़ में लपेट कर सात गांठें लगा दें और अपनी मनोकामना बोलकर बिना पीछे मुड़े घर वापस आ जाएं। एक अच्छी जॉब जरूर मिलेगी। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।